हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरी किचन में। मैं दलजीत और मेरे वीडियोस में आपका एक बार फिर से स्वागत है। कभी-कभी हम बाहर जाकर ढाबा, रेस्टोरेंट्स या पंजाबी ढाबों पर जब भी इस तरह की कोई सब्ज़ी ऑर्डर करते हैं ना, तो सोचते हैं कि पता नहीं कैसे बनी होती होगी इतनी delicious सब्जी। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कुछ सीक्रेट जिससे आप घर में भी इसी तरह की रेस्टोरेंट वाले राजमा बना सकेंगे। मैं Kidney beens की सब्जी बना रही हूँ, इसे राजमा कहते हैं। नॉर्मली आप राजमा को उबालते, तड़का लगाते हैं और बन जाते हैं राजमा, लेकिन आज जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ रेसिपी, ये बिल्कुल अलग होने वाली है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी बनेगी और इतना सुंदर टेक्सचर होगा, उतना ही बढ़िया टेस्ट भी होगा। राजमा को मैंने दो तीन पानी से धो लिया है और इसे मैंने रात भर भिगो के रखा था। ये लिए हैं मैंने प्याज कट करके और इसमें मैंने डाली है एक शिमला मिर्च। जी हाँ, ये शिमला मिर्च है, हरी मिर्च नहीं है ये। इसमें मैंने डाली है तीन लौंग, साथ ही मैंने एक बड़ी और दो छोटी हरी इलायची डाली है और एक दालचीनी का टुकड़ा। साबुत मसाले मेरे बच्चों को नहीं पसंद, इसलिए मैं इसे मसाले में ही पीस लेती हूँ। मसाला मैंने पीस कर तैयार कर लिया है। शिमला मिर्च डालने से एक अलग ही स्वाद आता है सब्जी का। मैं इसमें लहसुन का यूज़ नहीं कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो लहसुन डाल सकते हैं। तीन बड़े टमाटर लिए हैं मैंने, इनका भी बना लूँगी मैं पेस्ट। मिक्सी में मैंने इनका पेस्ट बना लिया है। ये मैंने हाइब्रिड टमाटर लिए हैं, ये थोड़े से कम खट्टे होते हैं। अगर आप चाहें तो कॉम्बिनेशन में एक देसी टमाटर का यूज़ भी कर सकते हैं। सब्जी को मैं बनाऊंगी डायरेक्ट कुकर में। मैंने कुकर में डाला है एक बड़ी करछी तेल। जी हाँ, सिर्फ एक बड़ी करछी तेल डाला है। इसमें डाला है मैंने जीरा। जीरे को मैंने हल्के गुनगुने तेल में ही डाला है, इससे बहुत अच्छी तरह जीरा इन्फ्यूज़ होता है। यहाँ पे मैंने तेज पत्ता लिया है, उसके दो टुकड़े करके मैंने डाल दिए हैं। बाकी और कोई भी खड़ा मसाला मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करूँगी। अब ये जो सारे मसाले हमने पीसे हुए थे, शिमला मिर्च, प्याज और खड़े मसाले, इसको डाल देंगे। अब आएगा मेन काम यहाँ पे मसाले को भूनने का। मसाले भूनते समय दो चीज़ों का ध्यान रखना होता है। एक तो फ्लेम को बहुत लो रखना है, पहली बात, और दूसरी बात यह कि कभी भी मसाले भूनते समय एकदम से मसाला जले, ऐसा किसी सिचुएशन में आपको कोई मसाला ऐड नहीं करना है। यहाँ पे मसालों को मैं बिल्कुल लो मीडियम पे भून रही हूँ और यहीं पे मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च। मसालों में तेल में जब लाल मिर्च डाली जाती है तो सब्जी का कलर 80% अच्छा आता है, ऐसा मेरी cóoking में मैंने एक्सपीरियंस किया है। आप एक बार इस ट्रिक को ज़रूर आजमाइए, आप फ़र्क देखेंगे कि आपकी रेगुलर सब्जी से ये सब्जी बिल्कुल अलग बनती है। मसाले को भूनते हुए सात मिनट हो गए हैं और ये देखिए मसाला अच्छी तरह भून गया है। थोड़ा थोड़ा तेल रिलीज करना मसाले ने शुरू कर दिया है। ये देखिए ये भूनता जा रहा है। अभी भी इसमें थोड़ा कच्चापन बाकी है, तो इस मसाले को भूनने के लिए मैं थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करूंगी। मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि मसालों को भूनने के लिए जब आप कम ऑयल का इस्तेमाल करते हैं तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर मसालों को भूनते रहिए, लेकिन पानी गर्म होना चाहिए। गर्म पानी डालने से मसालों का cóoking प्रोसेस स्लो नहीं होता है, वो अच्छे फूलते हैं और सब्जी में अच्छा गाढ़ापन और खुशबू भी देते हैं। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ गरम मसाला एक चम्मच और साथ ही मैंने डाली है यहाँ आधा चम्मच हल्दी। इनको भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और थोड़ी देर के लिए इसे और भून लेते हैं।
भूनने का ही मेन काम है। अगर आप लो फ्लेम पर मसालों को तसल्ली से भूनेंगे तो सब्ज़ी बहुत बढ़िया बनती है। जल्दी जल्दी फटाफट तेज आंच पे अधजला सा मसाला करने से सब्ज़ी का टेक्सचर खराब हो जाता है। यहाँ पे मैं एक कड़छी गर्म पानी और डाल रही हूँ, क्योंकि यहाँ हमने हल्दी डाली थी और यहाँ डाला था हमने गरम मसाला, तो उसे भी अच्छी तरह फुलाने के लिए मैंने इसमें डाल दिया है एक कड़छी पानी। अब ये सारे मसाले आपस में अच्छी तरह कंबाइंड हो गए हैं और ये देखिए कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है। गैस की फ्लेम को मैंने बिल्कुल लो कर दिया है। अब इस तरह मसाले को भूनते हुए मुझे कम से कम 10 मिनट हो गए हैं और इस मसाले को भूनने में 12 मिनट से ज़्यादा लग जाता है। अब इसमें मैं डालूंगी टमाटर। टमाटर को मैंने जैसे कि मैं आपको बताया था मैंने पीस के रखा था, बहुत बारीक महीन पेस्ट कर रखा है मैंने। अगर आप कट करेंगे तो महीन कट कर लीजिए, चॉप किए हुए भी चल जाते हैं। जैसे ही टमाटर डालेंगे हम इसमें डालेंगे नमक। नमक के साथ एक काली मिर्च भी चली गई है, कोई बात नहीं, लेकिन नमक डालने के बाद इसे ढककर हमें पकाना है, क्योंकि नमक से टमाटर जल्दी पक जाते हैं और सब्जी में मॉइस्चर रिलीज होता है। ये देखिए दो मिनट बाद आप देख पा रहे होंगे सब्जी में किस तरह तेल बिल्कुल सेपरेट हो गया है, जबकि हमने सिर्फ इसमें एक कड़छी तेल डाली थी। यहीं पे मैं डाली रही हूँ धनिया। धनिया मैं बहुत क्वांटिटी में यूज़ करती हूँ और इस सब्जी में धनिया बहुत बढ़िया लगता है, तो हम दो बार डालेंगे। थोड़ा सा धनिया मैंने अभी डाला है मसाले के साथ, इससे ये होगा कि मसाले में धनिया की खुशबू अच्छी तरह आ जाएगी। और अच्छी तरह से मसाले के साथ इस धनिया को मिक्स करने के बाद मैंने डाल दी है इसमें राजमा। ये राजमा उबाले नहीं है मैंने, सिर्फ मैंने इन्हें भिगोया है, लेकिन मैंने इन्हें ओवरनाइट भिगोया था, इसलिए ये ऑलमोस्ट अच्छी तरह से फूल गए हैं। इन्हें सिर्फ तीन बिसल की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ डाल रही हूँ मैं दो का आलू छोटे साइज़ के, ये सिर्फ सब्जी को गाढ़ा करने के लिए हैं, अगर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन मेरे घर में इस तरह आलू पसंद करते हैं तो मैंने एक आध आलू यूज़ कर लिया है। अब यहाँ पर बहुत गर्म पानी डाला है मैंने, बिल्कुल गर्म पानी डालिए, ठंडा पानी डालेंगे तो सारा कलर और स्वाद सब खराब हो जाएगा। गरम गरम पानी ऐड कर लीजिए जितनी आप अपनी सब्जी में ग्रेवी चाहते हैं, क्योंकि मैं इसे चावल के साथ सर्व करूंगी तो मैंने पानी थोड़ा ज़्यादा डाला है। बस यहाँ अब आपको कुछ नहीं करना है। इसके बाद आप कुकर की बिसल लगा लीजिए और सिर्फ तीन बिसल इसे लगाइएगा। तीन बिसल बाद मैं आपको बताऊंगी कि राजमा की सब्जी कैसी बनकर तैयार हुई है। मैंने यहाँ राजमा को भिगोया था, पहले से बॉईल नहीं किया है। मुझे लगता है कि बॉईल करने से राजमा में पानी भर जाता है और अच्छी तरह से मसाले अब्जॉर्ब नहीं होते। ये देखिए तीन बिसल के बाद आप देख पा रहे होंगे सब्जी का टेक्सचर, कलर बिल्कुल अलग है। सिर्फ एक कड़छी तेल था और ये जो रोगन ऊपर आया है ना सब्जी का, बस यही आपकी सब्जी को एक अलग तरीके का स्वाद देता है। इस तरह से एक बार सब्जी बनाकर देखिए, आप खुद विश्वास नहीं कर पाएंगे कि ये सब्जी की खुशबू आपके घर में बनी हुई सब्जी की खुशबू है। बिल्कुल वैसी जैसे ढाबे रेस्टोरेंट पर सर्व करने पर कढ़ाइयों में आती है। अच्छी तरह राजमा कुक हो गए हैं, बिल्कुल भी कच्चे नहीं है। धनिया मैंने और ऐड कर दिया है क्योंकि मेरा घर का धनिया है तो मैं भर भर के धनिया ऐड करती हूँ। चलिए सब्जी को सर्व कर लेते हैं। ये देखिए सब्जी मैं सर्व कर रही हूँ। आपको देखने से ही लग रहा होगा कि कितनी बढ़िया सब्जी बनकर तैयार हो रही है। बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है और खाने में तो ये बहुत ही लजीज लगेगी।
देख सकते हैं आप, कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर इसमें हमने यूज़ नहीं किया है, जैसा कि रेस्टोरेंट वगैरह में यूज़ होता है। घर के सिंपल मसालों से मैंने इसे बनाया है। आप भी सब्ज़ी को ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि ये सब्ज़ी कैसी बनी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा guys, take care, bye bye. Channel पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो पर कमेंट ज़रूर किया कीजिएगा और अपने रिश्तेदारों शेयर में मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो देखने के लिए। Thank you, bye bye, take care.